नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से A S maths ACADEMY में। मैं आपका दोस्त अरविंद सुमन। दोस्तों, न्यू ईयर की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ आप सभी लोगों के लिए। और आप सभी को पता है कि न्यू ईयर 2018 स्टार्ट हो चुका है और 2018 के स्टार्ट होते ही मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने सारे एग्जाम का एक कैलेंडर तैयार कर दिया है कि 2018 में कितने प्रकार के एंट्रेंस एग्जाम होंगे और आप सभी को किस किस तरीके से उनके एग्जाम देना है दोस्तों। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा 2018 में कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली हैं, इन वैकेंसियों में कौन-कौन से एग्जाम होंगे और कब कब एग्जाम होगा, कब इसके फॉर्म भरे जाएंगे। तो दोस्तों देख लेते हैं इसके लिए सभी डिटेल में। मैं आपको बता दूं कि अभी तो जो रिसेंटली एक वैकेंसी आई हुई है वो आपका इसके लिए दोस्तों ग्रुप 2 में सब ग्रुप फर्स्ट और कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट 2018 यानी assistant quality controller and other के लिए है। इसमें आपको बहुत ही अच्छी पोस्टें हैं, इनके लिए अदर इक्विवेलेंट पोस्ट है जिसमें आपको ग्रेजुएशन लेवल का टेस्ट होता होगा। और इसमें एडवर्टाइजमेंट देख लीजिए आपकी 14/12/2017 को जो निकला हुआ था। इसके साथ इसका एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन जो सबमिशन है 28/12/2017 तक रिसीप्ट किए जाएंगे दोस्तों, है ना। और इसके साथ साथ यदि इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप देख लीजिएगा दोस्तों और मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। इसकी एग्जाम जो डेट है दोस्तों 27 और 28 जनवरी 2018 रहेगी। इसकी रिजल्ट की डेट अभी कोई फिक्स नहीं की गई। तो दोस्तों ये आपको जो दिख रहा है बिल्कुल सारी डिटेल यही है। और देख लेते हैं 2018 का जो बिल्कुल कैलेंडर दिया गया है उस कैलेंडर में कौन-कौन सी वैकेंसी आने वाली है दोस्तों वो देख लेते हैं हम इधर पे। दोस्तों जो पहली वैकेंसी आएगी वो आएगी ग्रुप 6 में, यानी सब ग्रुप फर्स्ट में आएगी। कंबाइंड 10+2 यानी 12वीं लेवल के एग्जाम होगा। इस 12वीं लेवल के एग्जाम में आप कंबाइंड रिक्वायरमेंट सभी के लिए टेस्ट होगा दोस्तों। ये 10 और 11 फरवरी 2018 को रहेगा दोस्तों। जो दूसरी वैकेंसी है वो है ग्रुप 4 के लिए, कंबाइन भी है, इसमें भी 10+2 यानी 12वीं लेवल से है। ये भी आपका कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट होगा 10 से 15 मार्च 2018 में होगा दोस्तों। और इसकी डिटेल में जानकारी भी चाहिए हो तो मैं डिटेल में जानकारी भी आपको दूंगा। और थर्ड नंबर की जो पोस्ट है दोस्तों वो है ग्रुप 2 में, यानी सब ग्रुप 3 में भी है, कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट है। ये लेबर के लिए है, लेबर टेक्नीशियन होते हैं दोस्तों उनके लिए, स्टाफ नर्स एंड अदर पोस्टों के लिए भी है, ये भी कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट है आपका दोस्तों। ये 24 से 25 मार्च 2018 को रहेगा दोस्तों। एक और बता दूं, इसमें जो फोर्थ नंबर में ये A N M training selection test है दोस्तों, इसमें तो कोई एग्जाम ही देना है आपको, इसके बाद आप ए एन एम में एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद प्री एग्रीकल्चर एंट्रेंस टेस्ट है, ये भी एंट्रेंस टेस्ट है, तो आप इसमें कोई जॉब का तो नहीं है बट आप इसको टेस्ट देंगे तो आपको इसमें एंट्रेंस एग्जाम में पास होने के बाद आपको कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। ग्रुप टू में भी जो दोस्तों आपको दिया गया है, इस ग्रुप टू में भी आपके लिए क्या है, ग्रेजुएशन लेवल का कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट है। इसमें सभी ग्रेजुएट लेवल के बंदे आप होंगे सभी लोग, है ना, जिसमें 28 से 30 अप्रैल 2018 को रहेगा। दोस्तों सातवें नंबर को जो दिया गया है उन्होंने ग्रुप फर्स्ट में है जो और ग्रुप टू में है, सब कंबाइंड पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के रहेंगे। दोस्तों इसमें रिक्वायरमेंट टेस्ट है, इसमें आपको कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट रहेगा, रिक्वायरमेंट टेस्ट रहेगा जिसमें आपको पोस्ट ग्रेजुएशन होना जरूरी है। अब प्री वेटरनरी फिशर्स में जो आपका एंट्रेंस टेस्ट रहेगा 2018 में, एंट्रेंस टेस्ट ही रहेगा जो 6 मई 2018 को रहेगा। फिर इसके बाद diploma animal husbandry entrance test 2018 में रहेगा जो दोस्तों 6 मई 2018 को ही रहेगा। फिर इसके बाद आप सभी को पता है कि BA, BEd, BSc, BEd, bachelor elementary जो भी है एजुकेशन के लिए बीएलएड 2018 में यदि आप करना चाहते हैं तो एंट्रेंस टेस्ट ही आपका होगा। इसके बाद इसमें भी देख लें, बीएड करना चाहते हैं आप या बी एम एम एड करना चाहते हैं, बी पी एड करना चाहते हैं, जो भी है आप इन सभी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ भी कर सकते हैं दोस्तों। तो ये भी आपका एंट्रेंस एग्जाम है जो 13 और 16 मई 2018 में रहेगा। एक general nursing training selection test होगा दोस्तों, एंड जो प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट भी होगा, ये भी आपका एंट्रेंस एग्जाम है जो 3 जून 2018 को है। इसके बाद दोस्तों देख ले प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट यानी पीपीटी टेस्ट भी रहेगा, ये भी आपका पीपीटी में एंट्रेंस एग्जाम ही है, इसमें तो भी वैकेंसी नहीं है। सेकंड फोर्थ है जो आपका फोर्टी नंबर का है ग्रुप टू यानी सब group two combined requirement test है। इसमें भी दोस्तों, इसमें भी क्या है, असिस्टेंट ऑडिटर के लिए वह, अकाउंटेंट ऑफिसर्स के लिए और अकाउंटेंट एंड अदर इक्विवेलेंट जो भी है ग्रेजुएशन लेवल के लिए, उन सभी के लिए टेस्ट होगा। सात दस सात जुलाई 2018 को होगा। नेक्स्ट दोस्तों ग्रुप फाइव के लिए जो वैकेंसी है वो टेन प्लस टू यानी बारहवीं लेवल के हिसाब से है। इसमें फार्मास्यूटिकल है, लैब टेक्नीशियन के लिए होंगी और अदर बंदों के लिए भी होंगी जो टेन प्लस टू के साथ देना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों ग्रुप थर्ड में भी दी गई हैं जो कंबाइंड रिक्वायरमेंट टेस्ट होगा, इसके लिए सभी के लिए 11-12 अगस्त 2018 को रहेगी। और सत्रहवें नंबर पे उन्होंने दिया है कंबाइंड रिक्वायरमेंट, ये भी टेस्ट है जो टेन प्लस टू के लिए होगा दोस्तों, ये आठ और नौ सितंबर 2018 को रहेगा। इसके बाद जो लास्ट में दोस्तों बताया इन्हें कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का जो टेस्ट होगा ये तेरह और चौदह अक्टूबर 2018 को होगा। और आपको बता दूं दोस्तों कि यदि आपके दिमाग में ये है कि Vyapam ने 2018 का कैलेंडर तैयार कर दिया है और इसमें संविदा की वैकेंसी नहीं दी गई है या पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी नहीं दी गई, तो दोस्तों ये वैकेंसी श्योर अभी रोक के रखी गई है और ये बहुत ही जल्दी आएंगी दो से तीन महीने के अंदर। जैसे कि पटवारी की सडनली वैकेंसी आई, ऐसे ही आपकी संविदा शिक्षक की आएंगी और पुलिस कांस्टेबल की आएगी। तो दोस्तों इसके साथ साथ जो भी आपको जानकारी की ज़रूरत लगती है मुझे मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए और बने रहिए मेरे चैनल के साथ, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर करना दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों को ये जानकारी नहीं मिल पाती है तो उनको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिल जाएगी। जब तक के लिए नमस्कार, और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं nine triple one seven double five zero three nine पर। जब तक के लिए नमस्कार, आपका दोस्त अरविंद सुमन।